स्वच्छता में नंबर वन शहर को अब यातायात में भी नंबर वन बनाने की कवायद की जा रही है। इसके लिए इंदौर कलेक्टर और आरटीओ द्वारा इंदौर बोले पहले आप अभियान की शुरुआत की जा रही है। इसमें हर वाहन चलाने वाला इंदौरी कहता नजर आएगा पहले आप। देखिए ये खास खबर।
ईगो को जाने दो जनाब, इंदौर बोले पहले आप। सोच लिया इंदौर ने ट्रैफिक में ना उलझेगा, रूल्स करेगा फॉलो और मंजिल पर पहुंचेगा। हड़बड़ी की गड़बड़ी से है कैसा मेल मिला, इसीलिए तो भैया इंदौर बोले पहले आप, इंदौर बोले पहले आप।
इंदौर कलेक्टर के रूप में पदभार ग्रहण करने पर इलैया राजा टी ने यातायात सुधार को अपनी प्राथमिकता बताया था। अपनी प्राथमिकता पर उन्होंने काम भी प्रारंभ कर दिया है। प्रशासन आरटीओ के साथ मिलकर आमजन को जागरूक करने का प्रयास करेगा। इसके लिए प्रशासन ने इंदौर बोले पहले आप कैंपेन तैयार किया है। इस अभियान के माध्यम से यातायात नियमों की तो जानकारी दी ही जाएगी, साथ ही लोगों में वाहन चलाने के दौरान एक दूसरे से आगे निकलने की जो होड़ है उसे खत्म करने का प्रयास किया जाएगा। कलेक्टर के अनुसार वाहन चलाने के दौरान आमजन में स्पर्धा की भावना आ जाती है, जिसके चलते कई बार टकराव की स्थिति निर्मित हो जाती है। इसे दूर करने के लिए पहले आप की प्रवृत्ति लाना आवश्यक है।
नहीं, ये ट्रैफिक के लेकर लगातार हम लोग है ना डिस्कशन कर रहे हैं। ट्रैफिक के इवन डिज़ास्टर का है ना, मतलब हम लोग ने लास्ट वीक भी हमने एक रिव्यू किए थे, उसमें अ, जैसे कि है ना फोर ईज़ के जब बना बात आती है, उसमें इन्फोर्समेंट का है, एजुकेशन का है, इमरजेंसी का है, इंजीनियरिंग का है। तो इसमें एजुकेशन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये आ, हमारे आरटीओ ऑफिस के माध्यम से पहले आप आ, इसका मतलब ये है कोई भी चौराहे पे हो, two wheeler, four wheelers and buses है ना, मतलब एक्चुअली अपना एक लेन सिस्टम होना चाहिए या अदरवाइज है ना एक फॉलो होना चाहिए कि मतलब ना ये, but most of the time हम लोग सिग्नल्स पे ना ये देखने में आया कि टू व्हीलर्स ने काफ़ी आगे जाके इवन लेफ्ट टर्न को भी ना ऑक्यूपाई कर देते हैं, या हर व्यक्ति का ना पहले ना जाने का है ना जल्दबाजी रहती है। सो उसको कटल करने के लिए ऐसे ईगो नहीं होना चाहिए, हम दूसरे का है ना रास्ता देना चाहिए कि पहले आप ये इसका एक प्रचार प्रसार है ना लार्ज लेवल पे हम करेंगे। जनप्रतिनिधिगण भी आज का मीटिंग में ये तय किया कि हर सप्ताह के ना इस प्रकार का चौराहे पे ट्रैफिक अवेयरनेस क्रिएट करने में स्कूल्स में, कॉलेजेस में और इवन समाज के बीच में और वर्क प्लेसेस हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, उनके बीच में जा कर के है ना अभियान है ना हम लोग चलाएंगे। उसमें सिर्फ पहले आप एक छोटा सा पार्ट है।
क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी प्रदीप शर्मा के अनुसार बड़ी संख्या में बुजुर्ग और महिलाओं भी वाहन चलाते हैं, लेकिन ये वाहन चलाने में उतनी दक्ष नहीं होती जितने पुरुष या युवा होते हैं। ऐसे में कई बार झुलझाहट की स्थिति निर्मित होती है। यदि उस दौरान आप पहले आपकी प्रवृत्ति अपना ली जाए तो यातायात और सुगम होगा। उन्होंने बताया कि पहले आपके स्टिकर भी बनाए जा रहे हैं, जो वाहन चालक सड़क पर स्पर्धा की भावना न रखते हुए पहले आपकी भावना रखता हो, उनके वाहनों पर लगाए जाएंगे।
ये ट्रैफिक व्यवस्था में सुधार के लिए एक प्रयास है जिसमें जैसे हम जानते हैं कि स्वच्छता के मामले में हम लोग नंबर वन पे हैं, तो ऐसी ट्रैफिक के मामले में भी लोगों के सहयोग से एक एक कैंपेन चलाना चाह रहे हैं, इंदौर बोले पहले आप। इसका कंसेप्ट ये है कि जब हम सड़क पे होते हैं तो हम हम में से ज़्यादातर लोग ऐसी अपेक्षा रखते हैं कि जैसा ही जैसी प्रतिष्ठा या जैसा सम्मान हमको समाज में मिलता है उसी तरह के तरह से सड़क में भी मिले, कि जैसे कोई हमारी गाड़ी को क्रॉस ना करे, कोई पीछे से हॉर्न ना दे हमको बार बार, और बल्कि हमको रास्ता मिलना चाहिए। कोई अगर बगल से निकल गया तो हमको हमारा जो ईगो है वो तुरंत डेवलप हो जाता है और हमको लगता है कि इसकी हिम्मत कैसे हुई। या हल्की सी हमारी गाड़ी को स्क्रैच लग जाए तो हमको लगता है कि इसने हमारे ऊपर, हमारी प्रतिष्ठा पे आघात किया है, हम हमारी प्रतिष्ठा पे अटैक किया है। हम उसको एक मामूली घटना के रूप में नहीं देखते हैं। इस कारण से कई बार आपसी झगड़े होते हैं रोड पे, तनाव की स्थितियाँ बनती है, बहुत सारे लोग कॉम्पिटिटिव मोड में आ जाते हैं, उससे जो ट्रैफिक है वो जाम होने लगता है। तो बस इस सम, लोगों से बस ये निवेदन करना चाह रहे हैं हम लोग कि ट्रैफिक को या सड़क को एक सामान्य स्थिति के रूप में देखें। ये माने कि वो केवल लोगों को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाने का माध्यम भर है, उसमें किसी भी तरह से कोई प्रतिष्ठा या सम्मान का ऐसा कोई मामला वहाँ पे बनता नहीं है। और जो गाड़ी आगे चल रही है अगर वही आगे चलेगी तो सभी लोग टाइम पे पहुँचेंगे, और अगर कोई भी आगे पीछे इधर उधर करने की कोशिश करेगा तो सभी लोग लेट होंगे उससे। और कभी कोई आपसे बगल से निकल जाए तो कभी ये नहीं समझना चाहिए कि उसने मेरी प्रतिष्ठा को आघात पहुँचाया है या वो मेरे को चुनौती दे रहा है। कंपटीशन का भाव उस तरह से वहाँ पे पैदा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जैसे कई बार हमको लगता है कि सड़क पे जो बुज़ुर्ग हैं या महिलाएं हैं वो परफेक्ट ड्राइवर नहीं होती हैं, तो उनको हम लोग हम लोग खींचने लगते हैं कई बार ट्रैफिक में कि इनको सड़क पे होना ही नहीं चाहिए, ये कहाँ से आ जाता है, जब चलाना नहीं आता तो घर बैठे हैं, या चलाने की उम्र नहीं रह गई तो घर बैठे हैं। जबकि वास्तविकता यह है कि हम जो जीवन प्रत्याशा लगातार बढ़ रही है, हमारे यहाँ समाज में बुज़ुर्ग भी काफ़ी संख्या में हैं, और वो अगर अपने से गाड़ी चलाना चाहते हैं और थोड़ी बहुत परेशानी उनको आ रही है।
यातायात सुधार को लेकर पूर्व के अधिकारियों ने कई प्रयोग किए हैं, कई बार सामाजिक संस्थाओं के माध्यम से अभियान भी चलाए हैं, लेकिन इस बार इंदौरी मिजाज को ध्यान में रखते हुए अभियान को डिजाइन किया गया है। अब देखना होगा कि अभियान कितना सफल हो पाता है। Bureau report, MP news, Indore.